नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस बड़ी खबर में। आज की बड़ी खबर की शुरुआत देश के राष्ट्रपति draupadi murmu से। क्या देश में अब राष्ट्रपति शासन लगने वाला है और क्यों ये कहा जा रहा है कि अब राष्ट्रपति draupadi murmu को इस तरीके का बड़ा फैसला लेना चाहिए? दरअसल देखा यह जा रहा है कि जिस तरीके से सरकार और राष्ट्रपति के बीच में बन नहीं रही है और सरकार कई मुद्दों को लेकर बात करना नहीं चाहती है। हालांकि विपक्षी पार्टियों का लगातार समर्थन देश के राष्ट्रपति को मिल रहा है और जिस तरीके के हालात इस वक्त हैं कि 24 के चुनाव से पहले राष्ट्रपति और सरकार के बीच में इतनी लंबी खाई का नजर आना, तो आने वाले वक्त में क्या सरकार को अयोग्य घोषित किया जा सकता है? और अगर राष्ट्रपति शासन लग गया तो फिर समझ लीजिए कि 24 के चुनाव से पहले देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मुश्किलें बढ़नी तय हैं। हालांकि ये देखा जा रहा है कि देश में ऐसे तमाम मुद्दे जो सरकार की तरफ से नहीं उठाए गए, चाहे वो मुद्दा बेरोजगारी का हो, शिक्षा का हो, स्वास्थ्य का हो, अर्थव्यवस्था का हो या फिर जीडीपी का मुद्दा हो, लेकिन जिस तरीके से सरकार लगातार इन मुद्दों पर चुप रही और ताजा मामला महिला पहलवानों का और बीजेपी के सांसद बृजभूषण शरण सिंह का है, तो ये तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिन पर सरकार ने चुप्पी बनाई है, लेकिन विपक्षी पार्टियों का लगातार देश की जनता के साथ खड़ा रहना, देश के राष्ट्रपति का जनता को समर्थन करना, विपक्षी पार्टियों को समर्थन करना, ये जाहिर तौर पर बताता है कि अगर सरकार काम नहीं कर पा रही है या सरकार सीधे-सीधे तौर पर चुप है तो आने वाले समय में देश में राष्ट्रपति शासन लगना फिर तो तय है। और अगर देश में राष्ट्रपति शासन लग गया तो 24 के चुनाव से पहले भाजपा को एक बड़ा झटका लगता नजर आएगा। इसके साथ ही साथ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस्तीफा भी देना पड़ सकता है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।